झारखंड से बीजेपी के लोकसभा सांसद निशिकांत दुबे पर चुनावी हलफनामे में गलत जानकारी देने का आरोप लगा है। सांसद महोदय के खिलाफ अब लोकसभा स्पीकर को शिकायत भी दी गई है। कांग्रेस सांसद मणिकम टैगोर ने लोकसभा स्पीकर ओम बिरला को इस बाबत शिकायत पत्र भेजा है। वहीं इस मामले को लेकर tmc सांसद महुआ मोइत्रा ने निशिकांत दुबे पर हमला बोला है। tmc सांसद ने अपने ट्वीट के जरिए बीजेपी सांसद को घेरा है। महुआ मोइत्रा ने अपने ट्वीट में लिखा, 2009 के शपथ पत्र में माननीय सदस्य की आयु सैंतीस वर्ष है। 2014 के शपथ पत्र में आयु 42 वर्ष हो जाती है, यानी उनका जन्म 1972 का है। दोनों शपथ पत्रों में 1982 में मैट्रिक पास करने का जिक्र है, इसलिए 10 साल की उम्र में उन्होंने मैट्रिक पास किया। ऐसी प्रतिभा हम गरीब तो बस ख्वाब में ही देख सकते हैं। इस ट्वीट के साथ ही महुआ ने निशिकांत दुबे के दोनों चुनावी हलफनामों की तस्वीरें भी ट्वीट की है। आपको बता दें कि एक दिन पहले ही कांग्रेस सांसद मणिकम टैगोर ने निशिकांत दुबे के खिलाफ चुनावी हलफनामे में गलत जानकारी देने का आरोप लगाते हुए लोकसभा स्पीकर ओम बिरला से शिकायत की थी। कांग्रेस की ओर से शिकायत किए जाने के बाद अब tmc ने भी निशिकांत दुबे के खिलाफ हल्ला बोल दिया है। यहाँ ये बात भी गौर करने वाली है कि संसद के बजट सत्र के पहले चरण के दौरान राहुल गांधी ने सरकार और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर जमकर हमला बोला था और अडानी मुद्दे को लेकर कई आरोप लगाए थे। निशिकांत दुबे ने उसी दिन राहुल गांधी की ओर से लगाए गए आरोपों को तथ्यहीन बताते हुए विशेषाधिकार हनन नोटिस दिया था और सभी आरोपों का खंडन किया था। निशिकांत दुबे ने राहुल गांधी के खिलाफ सदन में अवमानना का मामला चलाने की मांग की थी। निशिकांत दुबे ने राहुल गांधी की सदन से सदस्यता समाप्त किए जाने की मांग भी की थी। लेकिन अब चुनावी हलफनामे में सामने आई जानकारी से लगता है कि झारखंड की गोड्डा सीट से बीजेपी के सांसद निशिकांत दुबे खुद ही मुश्किल में फंसते नजर आ रहे हैं। Team news nation.